StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
Adivasi, scheduled tribe, क्या हम इन शब्दों का मतलब समझते हैं या इसे इंटरचेंजेबली यूज करते हैं? इस बार क्या राजनीति चली, इस पे बड़ी डिटेल स्टोरी हुई है और मैं बहुत विस्तार में इसका एनालिसिस करने वाला हूं, डिटेल में एनालिसिस करने वाला हूं, जिसमें आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड और प्रेजेंट इस पे क्या पॉलिटिक्स चली और उसका क्या कंक्लूजन है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। So ladies and gentleman, boys and girls, my name is Ayush Sanghi और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं study I Q IAS पर। Study I Q IAS जो है वो आईएएस एस्पिरेंट्स की स्ट्रक्चर्ड तरीके से बेस्ट एंड बेस्ट तैयारी करवाता है। जितने भी स्टूडेंट्स 2024 के एस्पिरेंट्स हैं, आप सभी के लिए हम well curated courses study IQ पर लेकर आए हैं, जहां पे भारत की टॉप फैकल्टीज 900 घंटे से ऊपर में आपको लाइव टीचिंग करवाते हैं। उसी के साथ साथ टेस्ट सीरीज और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करवाते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन का लेवल एनहांस हो। तो मेहनत हमारी, रिजल्ट की गारंटी जो है वो आपको प्लेटफॉर्म के रूप में, मेहनत के रूप में प्रोवाइड करी जा रही है। तो इस चीज को लेकर 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए हमारे पास एक वेल क्यूरेटेड स्ट्रक्चर्ड सोल्यूशन है, एक कोर्स जो कि 2 जनवरी को शुरू हो रहा है। आप सभी लोग उस कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो कि हमारी ऐप पे है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे देखने को मिलेगा। तो आइए हम स्टार्ट करें, डिस्कस करें आदिवासी और वनवासी के बीच में क्या फर्क है। इसी को लेकर आपको मैं ये बता दूं कि आप मेरे साथ अन्य सोशल मीडिया हैंडल्स पर, खासकर आप टेलीग्राम पे मेरे साथ जुड़े, जहां पर आपको इन सारे वीडियोस की पीडीएफ्स प्राप्त होंगी और उसी के साथ साथ हम और बहुत सारी अच्छी इंफॉर्मेशन देते हैं जो कि आपके लिए यूजफुल रहेगी आगे चल के कि आपकी प्रिपरेशन का लेवल एनहांस हो सके। इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी मैं इनसाइट शेयर करता हूं, तो यहां पर भी आप मेरे साथ जुड़े। Definitely get connected to me on all social media platforms. तो इस पे क्या राजनीति चली, ये चीज सुर्खियों में क्यों बनी हुई है, न्यूज में क्यों बनी हुई है? अभी हाल ही में जो गुजरात के चुनाव हुए हैं उनको लेकर काफी फोकस शेड्यूल्ड tribes पे था, आदिवासियों पे था। तो there was a clash between the ruling party and the opposition party, BJP and Congress, on the matter of Adivasi versus Vanvasi terminologies. इस पर लेकर एक क्लैश हुआ। अब वो क्लैश किस वजह से हुआ या वो टर्मिनोलॉजी को लेकर क्यों हुआ, तो ये चीज न्यूज में क्यों थी, जहां पे बीजेपी के नेता के ऊपर एलिगेशन ये लगाया गया राहुल गांधी द्वारा उनकी पदयात्रा में कि वो आपको वनवासी या वनवासी कहते हैं, आदिवासी नहीं कहते। Vanvasi is a disgrace to the community, आपकी पूरी कम्युनिटी की एक तरीके से बेइज्जती है।
So they say that you are not the first owners of Hindustan. आप भारत के पहले ओनर्स नहीं हैं। They tell you that you live in jungles, मतलब आप फॉरेस्ट में रहते हो, जंगलों में रहते हो, या आप जो है आप शहरों में नहीं रहते और आपके बच्चे पढ़ लिख नहीं सकते, आपको अच्छी सुविधाएं स्वास्थ्य से रिलेटेड जो है या एजुकेशन से रिलेटेड है वो नहीं प्राप्त हो सकी, वो डॉक्टर इंजीनियर नहीं बन सकते, अंग्रेजी नहीं बोल सकते। ऐसा राहुल गांधी जी का कहना था कि ये ऐसा बीजेपी का स्टैंड है, this is the stand of BJP. तो अब डिस्कस करते हैं, आपको ये समझाते हैं कि आदिवासी कौन होता है, वनवासी कौन होता है और इसको लेके क्या डिस्प्यूट है, क्या पॉलिटिक्स चल रही है। तो आदिवासी जो है वो होते हैं एबोरिजिनल्स, जो उस एरिया को बिलोंग करते हैं, उस रीजन को, हिंदुस्तान के ओरिजिनल्स जो हिंदुस्तान के सदियों से पीढ़ियों से चले आ रहे हैं, उनका ओरिजिनेशन वही हुआ, एबोरिजिनल्स। इसी तरीके से यूएस में काफी सारी tribes हैं अमेरिका में जिनको एबोरिजिनल्स कहा जाता है। They are considered to be aboriginals, first inhabitants और early settlers of that particular region, of that particular country. जबकि बनवासी या वनवासी का मतलब यह होता है कि आप जो है आप रहते ही वन में हो, यानी कि फॉरेस्ट में, जंगल में रहते हो, आप रहते ही वहीं हो, आप वहीं को बिलोंग करते हो, वहां से आप निकल के नहीं आ सकते। तो फर्स्ट इनहैबिटेंट्स होना तो आप कहीं भी रह सकते हो पूरे हिंदुस्तान में। वनवासी की आप सिर्फ फॉरेस्ट ड्वेलर्स हो, आप वहीं रहोगे। So the constitution of India uses the term, कौन सी टर्म यूज करता है? Scheduled tribe. Scheduled tribe को क्या कहा जाता है? अनुसूचित जनजाति। I repeat, अनुसूचित जनजाति ये कहा जाता है हिंदी में। ये संविधान का टर्म है, शेड्यूल्ड ट्राइब। इनको शेड्यूल करा गया है इसलिए शेड्यूल्ड ट्राइब कहा जाता है, वरना ये ट्राइब है जिनको आदिवासी के नाम से जाना जाना चाहिए। लेकिन हम इन्हें क्या बोलते हैं, या मतलब यहां पे पॉलिटिक्स किस चीज की चल रही है, वो चल रही है कि इनको वनवासी क्यों कहा जाता है, why are they called as Vanvasi. तो इसी चीज को लेकर पूरा डिस्प्यूट है। So this has been an old debate. ये ये डिबेट बहुत पुराना है और ये नया डिबेट नहीं है। How should they be recognised, इनको किस तरीके से रिकॉग्नाइज करना है। तो इस पे कई सारे लीडर्स का जो है स्टेटमेंट है, बीजेपी वालों का स्टेटमेंट है, आरएसएस का स्टेटमेंट है, राहुल गांधी जी ने क्या बोला आपने देखा है। तो ऐसा क्या है इसके around, what is the clout around this? Many people have pointed out that tribal communities don't necessarily live in forest. बिल्कुल सही बात है भाई, शेड्यूल्ड tribes को बेनिफिट्स अवेलेबल है, उनके बच्चे अगर कॉलेजेस में पढ़ के शहरों में आते हैं, टीयर वन टीयर टू टाउन्स में, या नौकरियां करने आते हैं, तो अब वो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थोड़ी हुए। तो वनवासी कहना उनकी कम्युनिटी को डिसग्रेस है। तो ऐसा जयपाल सिंह मुंडा जो खुद एक ट्राइबल, ट्राइबल कम्युनिटी को बिलोंग करते थे, उन्होंने क्या, एक हॉकी प्लेयर थे जिन्होंने बाद में यह बोला कि वो ट्राइबल रिप्रेजेंटेटिव असेंबली के बने, insisted on using the word Adivasi, क्योंकि वो खुद उस कम्युनिटी को बिलोंग करते थे, अच्छा हॉकी खेलते थे और नेशनल गए, इंटरनेशनल गए, भारत को रिप्रेजेंट करा, तो वो कैसे वनवासी हुए, वो तो आदिवासी हुए। And question why the word tribals became Vanjati when translated into Hindi. ये चीज कैसे बनी?
इस पे और स्टेटमेंट देखिए क्या बोला गया। I ask you why it has not been done. क्यों ऐसी कमिटीज आदिवासी नहीं यूज करती, वनवासी क्यों यूज करती है? Adivasi has not been used and the word vanjati has been used. तो कहा यह जा रहा है कि आदिवासी हैज ग्रेस, इज्जत है, उसमें रिस्पेक्ट है, डिग्निटी है। I do not understand why this old abusive epithet of Vanjati is being used for till recently it meant an uncivilized barbarian. क्योंकि आप जो है आप जंगल के आदमी माने जाते हो, जो कि इनको लगता है कि इनके लिए एक बेइज्जती है, एक नॉन डिग्निफाइड तरीके से इनका कहना है। This is something what created a havoc. इस बार राजनीति इस पर चली, शेड्यूल्ड tribes को क्यों आदिवासी नहीं कहा जाता। तो अब इसकी थ्योरी क्या है, कहां से ये थ्योरी आई और कौन सी थ्योरी जो है एक्चुअली मानी जाती है, कौन सी रिजेक्ट करी जाती है। जैसा कि आपने भी सुना होगा कि आर्यन इन्वेजन हुआ, कि आर्यंस जो है वो सेंट्रल एशिया से आए भारत की तरफ और यहां पर आके उन्होंने कब्जा करा कई कई रीजन्स पे और कुछ कुछ चीजें करी। That is what happened. So Aryan invasion की थ्योरी कि that the Aryans were from somewhere in Central Asia migrated to an already settled Indian subcontinent, यहां पे सेटल हुए। ये थ्योरी आरएसएस हमेशा रिजेक्ट करता है, संघ हमेशा रिजेक्ट करता है। तो आदिवासी मींस ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स और एबोरिजिनल्स। आदिवासी तो आप उनको कंसिडर कर ही नहीं सकते जो बाहर से आए, so which implies all others are from outside, कि बाकी सब जो है वो बाहर से है। ऐसा जो है आर्यन इन्वेजन थ्योरी कहती है। लेकिन आरएसएस आर्यन इन्वेजन थ्योरी को मानती नहीं, it does not consider that theory. So what did, what do they say? Sangh believes that we all are original inhabitants of this continent, therefore they are called as Vanvasi. वो उनको मानते ही नहीं कि आप जो है आप ओरिजिनल हो और आप यहाँ पे वन में रहते हो, फॉरेस्ट ड्वेलर्स हो, इसलिए हम आपको वनवासी कहेंगे। इन्होंने ये भी बताया, यहाँ पे एक आरएसएस के एक आदमी है जिन्होंने ये बताया कि उन्नीस सौ बावन, 1952 में इस वर्ड को कॉइन किया गया। Was worked among the tribes for years, explained the term Vanvasi was established in 1952. 1952 में ये टर्म जो है ये सामने आया। इसी के साथ साथ कई चीजें और बताई गई, जैसे कि, कि आदिवासी को एबोरिजिनल्स मतलब ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स वहां के कंसिडर करा जाता है। It was more suited to the American context. ये जस्टिफिकेशन दिया कि आदिवासी क्यों नहीं यूज करते। Adivasi was brought in by the British in the 1930s। तो आदिवासी टर्म ओरिजिनल टर्म यहां का नहीं है, वो यूएस के कॉन्टेक्स्ट में और ब्रिटिशर्स के कॉन्टेक्स्ट में ठीक है। It is no harm in using the word Adivasi, but in the context of India it is wrong. ये चीज गलत है। अमेरिका में the word aboriginals is used for the tribals to get their identity because they were marginalised. लेकिन ऐसा इनका मानना है कि यहां पे एबोरिजिनल्स मार्जिनलाइज नहीं थे, but the word Vanvasi simply conveys that they are forest dwellers, कि वो फॉरेस्ट ड्वेलर्स है, कि वो जंगल में रहते हैं और फॉरेस्ट को ही बिलोंग करते हैं। इस चीज पे पूरी राजनीति चली और यही पूरी डिबेट है। इसको लेकर मैं बहुत डिटेल में आपको बताना चाहता हूं कि हम संविधान के तौर पे कॉन्स्टिट्यूशन के जो फाउंडिंग फादर्स थे उनके सामने भी ये प्रॉब्लम थी, क्योंकि 1930 से डिबेट चली आ रही है, ट्राइबल्स उस जमाने में भी थे। तो कॉन्स्टिट्यूशन में लेकर हमने उसका प्रोविजन किस तरीके से बनाया।
tribes को किस तरीके से सेफगार्ड किया गया और tribes को कैसे डिफाइन किया गया और कैसे tribes में बढ़ोतरी आती है, किस तरीके से उनकी संख्या बढ़ती है, किस तरीके से और tribes रिकॉग्नाइज होती हैं, ये पूरी चर्चा करेंगे विस्तार में। What are scheduled tribes? उससे पहले मैं आपको यह समझाऊंगा कि ट्राइब क्या होती है। ट्राइब जो है, आप ये समझ के चले, एक ऐसा ग्रुप है, एक ऐसा सामाजिक फैक्शन है जिसकी अब जो जिस तरीके की प्रैक्टिस है, रोजमर्रा की जो प्रैक्टिसेस है, जो उनकी डेली हैबिट्स है, जो कल्चर है, जो सोशल ट्रेडिशंस उनके फॉलो होते हैं, वो यूनिक है। मतलब उस एरिया को लेके यूनिक है, वो शायद हमसे सिमिलर नहीं है, उसको ट्राइब कहा जाता है, या वो उस एरिया की ट्राइब हो जाती है, या उस रीजन की, उस, उस पर्टिकुलर स्पेसिफिक रीजन का ट्राइब हो जाता है। तो possesses certain qualities and characteristics which are based on unique culture, social and political entity. तो इस वजह से tribes को आदिवासी का नाम भी भारत में दिया जाता है, इनको आदिवासी भी कहा जाता है। That whatever they follow, whatever practices they have, that are considered to be unique, उनको यूनिक माना जाता है। तो इसी के चलते जो दूसरा टर्म है, या जो टर्म हम यूज करते हैं जिसको आप एसटी के नाम से जानते हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब, वो बताया गया सन 1931 में। जैसा आप जानते हैं हर 10 साल में सेंसस होता है, तो 1931 में सेंसस हुआ, उसके तहत यह डिफाइन करा गया कि शेड्यूल्ड ट्राइब जो है वो बैकवर्ड क्लासेस है या बैकवर्ड tribes है या बैकवर्ड है, और जो एक्सक्लूडेड एरियाज में रहते हैं या पार्शियली एक्सक्लूडेड एरियाज में रहते हैं। So Government of India Act of 1935, GOI Act 1935 called for the first time for representatives of backward tribes, कि जो बैकवर्ड tribes हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स या प्रतिनिधि जो हैं वो सामने आए, ऐसा सरकारी लॉ में लिखा गया इन प्रोविंशियल असेंबलीज। आपको यहां पे यह भी बता दूं कि इसी एक्ट के तहत प्रोविंशियल असेंबलीज में, क्योंकि उस जमाने में प्रोविंसेस हुआ करते थे, province of Bombay, province of Calcutta, province of Madras, उसमें एसटीज को प्री इंडिपेंडेंस रिजर्वेशन दी गई थी। So the constitution does not define the criteria कि आप किसको शेड्यूल्ड ट्राइब बोल रहे हो, आप शेड्यूल्ड ट्राइब किसको बोल रहे हो, या शेड्यूल्ड ट्राइब या किसी भी ट्राइब को शेड्यूल्ड ट्राइब में अगर लेकर आना है तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया है, कैसे रिकॉग्नाइज करें, यह संविधान में नहीं लिखा हुआ। यह प्रैक्टिस के तौर पे अभी तक आ गया है, कन्वेंशन के तौर पे आ गया है। तो डेफिनेशन जो है हमें मिलती है वो इसी सेंसस से मिलती है, was used in initial years after independence, कि क्या है जो एक्सक्लूडेड या पार्शियली एक्सक्लूडेड एरियाज में रहते हैं और जो बैकवर्ड होते हैं। लेकिन जब संविधान लिखा गया तो उसमें इस तरीके से मेंशन करा गया कि हम शेड्यूल्ड tribes को कैसे नोटिफाई करेंगे। तो इस पे लेकर दो प्रोविजंस आए जो कि आपको याद होने चाहिए, ये पॉलिटी के लिए इंपॉर्टेंट है। पहला प्रोविजन था आर्टिकल 366 क्लॉज 25। तो 366 क्लॉज 25 क्या कहता है? Only provides process to define scheduled tribes. Process to define scheduled tribes क्या कहता है? देखिए लैंग्वेज देखिए, ST means such tribes or tribal communities or parts of or groups within such tribes or tribal communities as are deemed under Article 342.
तो यहां ये कहा गया कि ये वो है जिनको आर्टिकल 342 में डीम करा जाता है to be STs for the purpose of this constitution. संविधान के इस पर्पस से आप डीम करते हो कि 342 में जो स्पेसिफाइड है उनको हम शेड्यूल्ड ट्राइब मान लेंगे, ऐसा 366 कहता है। तो अब आप पूछोगे 342 क्या कहता है, बिल्कुल बताते हैं। देखिए what does 342 state. 342 the, तो 342 में ये लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया सिर्फ इकलौती पावर है जो tribes को नोटिफाई कर सकते हैं या जो एक ट्राइब को शेड्यूल्ड ट्राइब की कैटेगरी में डाल के नोटिफाई कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे? वो स्टेट के गवर्नर से पूछे करेंगे जिस स्टेट में वो ट्राइब होती है। So president with respect to any state और UT and where it is a state, after consultation with the governor, governor से पूछ के by a public notification specify the tribes और tribal communities और part of groups within tribes or tribal communities as ST in relation to that state or UT. कि उस राज्य या उस यूटी से रिलेटेड जो भी ट्राइब है जो बैकवर्ड होगी या कुछ भी होगी उसको आप यहां पे नोटिफाई करते हो, और वो नोटिफाई करने की पावर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के हाथ में है जो कि गवर्नर से पूछ के करते हैं। They ask the governor and then do. So article 366 and article 342 are key articles through which हमें ये पता चलता है कि एसटी को रिलेटेड पावर क्या है। What is the power with, who has the power with respect to notifying the scheduled tribe. So the list of ST is state or UT specific and a community declared as ST in a state need not be in another state. तो ये चीज बिल्कुल पॉसिबल है, ये prelims के लिए आप याद रखिएगा क्योंकि ये स्टेट स्पेसिफिक चीज है। तो अगर एक ट्राइब के लोग दो राज्यों में हैं, दो स्टेट्स में हैं, एक स्टेट ने एक ट्राइब को शेड्यूल्ड ट्राइब क्लासिफाई करा है, एक स्टेट के गवर्नर ने करा है, तो उस स्टेट के गवर्नर में या उस स्टेट में शेड्यूल्ड tribes को बेनिफिट्स मिलेंगे। उसी ट्राइब के अगर लोग दूसरे स्टेट में होंगे उनको बेनिफिट्स नहीं प्रोवाइड किए जाएंगे। Inclusion of a community as a ST is an ongoing process. ये होता रहता है, ये president notify, de notify, notify, de notify करते रहते हैं कि इसको इंक्लूड कर लो, इसको हटा दो, इसको इंक्लूड कर लो, इसको हटा दो, तो ये डिस्कशन चलता रहता है। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे, this is important for prelims, ये चीज पीटी के लिए जरूरी है। So how is a community added और removed from SC ST list? अभी हमने इतना लंबा चौड़ा प्रोसेस देखा, तो उसमें कुछ क्राइटेरियाज है जो मैं आपको अभी बताऊंगा। तो फाइनल डिसीजन इसका प्रेसिडेंट ऑफिस के पास होता है। प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन गवर्नर से जाता है और गवर्नर को जो रिकमेंडेशन आता है वो वहां की गवर्नमेंट से आता है। तो जनरली जिस स्टेट में tribes होती है वहां पे एक ट्राइबल अफेयर्स मंत्री होते हैं जो कि उनको रिकमेंडेशन देते हैं। तो process begins at the level of a state और UT with the concerned government or administration seeking the addition or exclusion of a particular community from the SC or ST list. तो ये रेकमेंड करते हैं प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट जो है वो आगे रेकमेंड करते हैं इन लोगों को। So inclusion or exclusion of any community in the STs or SCs list comes into effect only after the president assents to a bill. कि प्रेसिडेंट वो बिल को असेंट करेंगे, नोटिफाई करेंगे that amends the constitutional order 1950 कि भाई इस ट्राइब को इंक्लूड करो।
So Constitution Order 1950 as is appropriate after it is passed by both Lok Sabha and Rajya Sabha, तो ये काम जो है ये करा जाता है। This is something which is done, this is something how it is done. अब सवाल ये आता है कि स्टेट के गवर्नर्स किस बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि अगर मेरे स्टेट में मान लीजिए 10 tribes है तो ये ट्राइब बैकवर्ड है और ये ट्राइब बैकवर्ड नहीं है। उसके कुछ क्राइटेरिया है और ये क्राइटेरिया जो है ये संविधान में नहीं आते, ये चीज ध्यान रखिएगा। ये क्राइटेरिया बाय कन्वेंशन हमने सीखे हैं over a period of years. ये क्राइटेरिया आपको जरूर याद रखने हैं, ये prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। To call a community an ST, the government of India considers some criteria. वो क्या है? Communities traditional characteristics, are they unique और नॉट, और उन कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से क्या वो यूनिक है, क्या वो बैकवर्ड है। तो बैकवर्डनेस एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया होता है। तो communities traditional characteristics, backwardness. Backward आदमी कैसे होगा भाई? जब आप ज्योग्राफिकली आइसोलेटेड हो, आप फॉरेस्ट में, आप फॉरेस्ट में रहते हो, जंगल में रहते हो, कोर एरिया में रहते हो, आपके पास इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी नहीं है, आप पूरे मेन स्ट्रीम इकोनॉमी में घुले मिले घुले नहीं, तो आप तो बैकवर्ड हो ही जाओगे, आप कुछ कर ही नहीं पाओगे। जो आदमी घर के अंदर बंद होगा वो कैसे फॉरवर्ड जा सकता है? वो बैकवर्ड हो जाएगा। ज्योग्राफिकली आइसोलेटेड है, एथनोलॉजिकल ट्रेट्स, ये बहुत एथनिसिटी उनकी यूनिक है, वो ट्रेट्स हैं जो कि नॉर्मल लोगों के ट्रेट्स नहीं है, नॉर्मली जो शहर में रहते हैं शायद उनके वैसे ट्रेट्स ना हो। Ethnological traits are unique, characteristics are different, geographical isolation, all of these things lead to backwardness. तो बेनिफिट्स किसको डिराइव होते हैं? बेनिफिट्स उसको डिराइव होते हैं जो किसी फॉर्म का बैकवर्डनेस रिफ्लेक्ट करता है, जहां पे बैकवर्डनेस होती है। तो क्योंकि ये tribes बैकवर्ड हैं इसलिए इनको यहां पे इस तरीके से रिफ्लेक्ट किया जाता है या ये क्राइटेरिया कंसिडर करे जाते हैं, जिसकी वजह से इनको लिस्ट करा जाता है शेड्यूल्ड tribes में। और जैसे ही आप एसटी में गए आपको बेनिफिट्स वहां पे मिल जाएंगे, whatever benefits are given to STs. So how many scheduled tribes are there? अब आते हैं रियलिटी पे, भारत में कितनी शेड्यूल्ड tribes है? तो according to STs in India as revealed in census 2011, there are said to be 705 ethnic groups listed as STs under Article 342. 705 ethnic groups हैं, over 10 crore Indians are notified as STs. 10 करोड़ से ऊपर भारतीय जो है शेड्यूल्ड tribes है, of which 1 crore live in urban areas. 1 करोड़ से ऊपर अर्बन एरियाज में रहते हैं। STs constitute 8.6% of the population. This is a very important statistics. 700 tribes हैं, 10 करोड़ जो है नोटिफाइड एज एसटीज है, 1 करोड़ अर्बन एरियाज में रहते हैं। कुल मिला के 8.6% जनसंख्या है वो कौन कौन लोगों की है? आदिवासियों की है। अब आपको समझ में आएगा क्यों ये एक बहुत बड़ा वोट बैंक है। And 11.3% of the rural population, इस वजह से ये वोट बैंक बनता जा रहा है। और जहां चीज वोट बैंक हुई वहां पे ऑटोमेटिकली हर सरकार का कांस्टेंट फोकस जो है वो पहुंच जाएगा।
तो कुछ आंकड़े आपको दिखाते हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया का एक न्यूज आर्टिकल है, ग्राफिक है। Bhils are the largest tribal community in India, आपने नाम सुना होगा। भील, गोंड, संथल बड़ी पॉपुलर tribes है। संथल ट्राइब, नालगडा ट्राइब, ओराओ, बंजारा, मुंडा, कोलीधोर, नागा, खोंड, बहुत सारी tribes है। Top 10 tribes of India by population. So in lakhs है 170 लाख, 170 लाख जो है वो यहाँ पे मतलब 17 लाख लोग हो गए। उसके बाद गोंड देखिए 13.5 लाख के आसपास, संथल इतने हैं, इतनी मैसिव जो है पॉपुलेशन है tribes की। और सबसे बड़ा भील ट्राइब है, ये prelims में भी आ सकता है आर्ट एंड कल्चर में कि बताएं कौन सी ट्राइब की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है या कौन सी ट्राइब की मेजोरिटी ऑफ the population में आती है। So more than half of the ST population is concentrated in central India. Central India में जैसे कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में कितनी tribes है, तो मध्य प्रदेश में इतनी tribes है ऑलमोस्ट 15%, छत्तीसगढ़ में 7.5, झारखंड में 8.29, आंध्र प्रदेश 5.7, महाराष्ट्र 10%, ओडिशा 9%, गुजरात 8.5%, राजस्थान 8.86%। इतनी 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 पॉपुलेशन जो है इनकी ट्राइबल पॉपुलेशन है और सारे जो है हिंटरलैंड स्टेट्स हैं। The other distinct area is north east. North east में भी काफी tribes हैं, असम, नागालैंड, मिजोरम, ये पूरे सेवन सिस्टर्स और सिक्किम है, इन सब में जो है वो tribes हैं। There is no ST population in 3 states. Prelims का फैक्ट है, ध्यान रखिएगा, ये पूरी स्लाइड prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। दिल्ली एनसीआर, पंजाब एंड हरियाणा, जो tribes मूव करके दिल्ली वगैरह में पढ़ने आई हैं उनकी बात अलग है। एसटी पॉपुलेशन जो है यहाँ पे ओरिजिनल नहीं पाई जाती। And 2 UTs, Puducherry and Chandigarh, as no scheduled tribe is notified. कोई भी शेड्यूल्ड ट्राइब नोटिफाई नहीं करी गई है जो यहां को बिलोंग करती हो, that belongs over here. तो इस मैप के जरिए आप देखिए कि कहां कहां सेंटर्ड है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, झारखंड, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र आप देख सकते हैं। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश में उससे कम है, तो मोर देन 50% जो है वो नॉर्थ ईस्ट के कुछ राज्य हैं। मेजोरिटी जो है आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश, और ये जो आप येलो और ग्रीन वाले स्टेट्स देख रहे हैं यहाँ पे मेजर पॉपुलेशन है। So concentration of ST population across various states as percentage of total population of the states has been given over here. तो ये गिवन है, ये थोड़ा सा ऊपर नीचे होता रहता है क्योंकि हमारे पास जो डेटा है वो सेंसस 2011 का है, उसके बाद कुछ कुछ डेटा अपडेट होता रहा है, तो यहाँ पे मैप उस हिसाब से बना हुआ है। तो there can be some fluctuation. Economic survey जब नेक्स्ट ईयर आएगा तो उसका डेटा आप देख सकते हैं इसको अपडेट करने के लिए, या इंडिया ईयर बुक से आपको ये डेटा मिल सकता है। तो अब जो है अब सवाल उठता है, why the words like Adivasi and Vanvasi are making headlines these days? अभी क्या दिक्कत हो गई? जब 1952 में वनवासी आया, उसके पहले से आप आदिवासी बोल रहे हो या ब्रिटिशर्स बोल रहे थे, तो अब 75 साल बाद अब क्या डिबेट है? Is new project coming up for them? तो प्रोजेक्ट की बात आ गई, तो इस चीज पे चर्चा करते हैं। नया प्रोजेक्ट पता है क्या है? देखें, नया प्रोजेक्ट आया है इलेक्शंस, चुनाव।
अब चुनाव को लेके जब प्रोजेक्ट होता है तो वो प्रोजेक्ट किस पे बेस्ड होता है? वो प्रोजेक्ट बेस्ड होता है आंकड़ों पे। It is based on statistics, numbers. Let's have a look at numbers. ST को बेनिफिट है, बेनिफिट देखिए कितना है, क्यों इनके पीछे सरकारें पड़ी हैं। तो tribals were recognised as a separate political constituency by British, जैसा मैंने आपको बताया। प्रोविंशियल असेंबलीज में भी इनके नाम को आपको रिजर्वेशन मिला था। पंद्रह सौ पचासी, 1585 सीट्स में से 24 सीट्स रिजर्व थी इन प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स। ये डीमार्केशन इंडिपेंडेंस के बाद भी कंटिन्यू हुई। Currently there are 554 seats reserved out of total assemblies. जितनी असेंबली है, कंस्टिट्यूएंट असेंबलीज जो एमएलएज जहां पे होते हैं, टोटल 4100 सीट्स है, जिसमें से 550 से ऊपर सीट्स एसटी के लिए रिजर्व्ड है, एससी नहीं, सिर्फ एसटी। और लोकसभा में 47 सीट्स है, 542, 543 सीटें, 542, 543, उसमें से 47 रिजर्व्ड है। However, this is not a true reflection of their elect-, electoral might. Reserved है, as some states such as Nagaland, Arunachal Pradesh with about 90% and 67% of tribal population, इनका कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। They do not have a seat reserved for STs. मतलब इनका रिप्रेजेंटेशन जैसे पार्लियामेंट में नहीं है, इन 47 सीट्स में नहीं है। तो इसको आप देख सकते हैं यहाँ पे कि टोटल मिला के 500 से ऊपर एमपीज की सीटें हैं, जिसमें से लिमिटेड सीट्स जो हैं वो यहाँ पे आती हैं, मतलब लिमिटेड रिजर्व सीट्स हैं, जो कि ठीक है, मतलब इतनी पॉपुलेशन का रिजर्वेशन ठीक है। और एमएलए 4000 से ऊपर हैं जिनका इतना रिप्रेजेंटेशन है। Total number of directly, directly elected legislatures इतने हैं लोकसभा में, रिजर्व फॉर एसटीज उसमें से इतना है। तो tribal representation not true reflection of their electoral might, reason being कि कुछ स्टेट्स को रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला है, some states have not got representation. तो why BJP is pushing so hard for tribal votes, इसका रीजन आपको बताते हैं कि अभी जो है नेतागिरी किस पे चल रही है। BJP is pushing so hard, Aam Aadmi Party, Kejriwal is, uh, Kejriwal is after, uh, them. So tribal voters have rarely been addressed with so much attention as in the ongoing Gujarat election. ये बात सच्चाई है। तो कांग्रेस जो है वो भी एसटी के पीछे पीछे भाग रही है, उसने एसटी कैंडिडेट्स फील करे, फील्ड करे हैं कुछ स्टेट से। आम आदमी पार्टी केजरीवाल को देखिए, fifth schedule and the panchayat extension to scheduled areas act PESA in tribal regions of Gujarat if voted to power, तो इन्होंने ये बोला कि हम पीसा इंप्लीमेंट ढंग से करेंगे जो अभी तक नहीं हो पाया। तो पीसा 1996 में पास हुआ था, जिससे ये था कि ट्राइबल कम्युनिटीज की अपनी ग्राम सभा बनेगी। मतलब ट्राइबल, जैसे एक तो था लो, रूरल लोकल बॉडीज जो था सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, तो उसमें पंचायत बनेगी। शेड्यूल्ड एरियाज यानी कि ट्राइबल एरियाज की पंचायत अलग बनेगी, वो पीसा से रेगुलेट होगी, इसका एक सेपरेट कानून आया था।
ये क्यों है? Why do tribal votes matter so much in Gujarat elections? Why Gujarat tribal votes are so important? इसका रीजन बताते हैं। पिछली बार 2017 में जब चुनाव हुए तो उस टाइम पे बीजेपी की 99 सीटें आई, 99 सीट्स, जो कि 1995 से लेकर अभी तक सबसे कम सीटें थी बीजेपी की। स्पेशली जब गुजरात के जो एमएलए थे अब वो प्रधानमंत्री हैं और उस टाइम पे भी प्रधानमंत्री थे, तो बीजेपी का जीत कर भी हारना माना गया ऐसे। वो इसलिए माना गया कि कुल मिला के गुजरात में 15 सीटें रिजर्व्ड हैं ट्राइबल्स के लिए और उस या 15 सीटें के आसपास है और उसमें से मैक्सिमम सीटें कांग्रेस को मिली। So of the 182 assembly seats, 27 are reserved for scheduled tribes who are also called Adivasis. तो कांग्रेस ने 15 सीटें जीती, 27 थी, कांग्रेस ने 15 जीती, भारतीय ट्राइबल पार्टी ने बाकी की जीती, उन्होंने 2 सीटें जीती और बीजेपी वन 9 सीट्स, भाजपा को 9 सीटें मिली। ये 15 सीटों का फर्क पड़ गया। 15 सीटें जो बीजेपी के पास आनी चाहिए थी कांग्रेस के पास चली गई। मेक और ब्रेक सिचुएशन थी क्योंकि कांग्रेस के पिछले इलेक्शन में 79 के आसपास सीटें आई थी। सो दैट, सो आप देखिए वर्स्ट परफॉर्मेंस इन गुजरात, तो Congress was proclaimed as a real winner with 77 seats, जो कांग्रेस की नहीं आई थी 25 साल में। This time AAP is also in the picture. AAP can't pull off a Punjab and Gujarat, तो ये चीज कही गई थी। This is why tribal seats are also important this time. तो ट्राइबल सीट्स के पीछे सारे के सारे नेता जो है भाग रहे थे क्योंकि मेक और ब्रेक सिचुएशन थी। पिछली बार बीजेपी के मुंह पे तमाचा था इस तरीके का कि आपने किया क्या, आपने सारे ट्राइबल वोट्स खो दिए। इस वजह से ट्राइबल डिबेट दोबारा शुरू हुई। तो other states which have significant tribal population will also be wooed up in the upcoming assembly elections. तो बात सही है, एक बार अगर बात शुरू हुई या एक बार उस पर चर्चा शुरू हुई तो बाकी के स्टेट्स में वही चर्चा कंटिन्यू होगी क्योंकि अब ट्राइबल्स पे फोकस आ गया। अब 2-3 साल रहेगा, कैसे रहेगा बताएं आपको। अब आप देखिए, देखिए कि कितने राज्यों के इलेक्शंस आने वाले हैं, उसमें कितनी ट्राइबल जनसंख्या है। देखो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में 30 स्टेट्स में सिग्निफिकेंट ट्राइबल पॉपुलेशन, 30% ट्राइबल पॉपुलेशन, झारखंड 26%, ओडिशा 24%, एमपी 22%, गुजरात 15%, राजस्थान 15%। इतनी इतनी जनसंख्या है 2011 सेंसस के हिसाब से। Total of 189 ST reserved seats. तो कौन छोड़ेगा ये? आप बिल्कुल in the in these 6 states, out of which BJP won only 49 seats in the last assembly. Bhajpa ने सिर्फ 49 जीती पिछले असेंबली इलेक्शंस में। ये सारी तो tribal vote bank that is being wooed, इतना बड़ा वोट बैंक है, एक एक करके सबके चुनाव आएंगे और सब में फिर ट्राइबल वोट मैटर करेगा। भाई तीस तीस फीसदी सौ में से अगर आपकी ट्राइबल पॉपुलेशन होगी तो क्यों नहीं उसके पीछे भागोगे आप? आप बताओ ना, आप किसको पकड़ोगे? और so Gujarat, Rajasthan, MP, Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha are in special focus of RSS. जाहिर सी बात है, बड़े स्टेट जीतोगे तो 2024 के लिए रास्ता साफ होगा, बड़े स्टेट जीतोगे तो राज्यसभा में मेजोरिटी आएगी। For the tribal concert, the BJP rules only 2 of these states, Gujarat and Madhya Pradesh. Maharashtra में भी आना है, छत्तीसगढ़ में भी आना है, सब जगह आना है। तो Congress is in power in 3। तो ये नेतागिरी यहां पर चल, चल रही है, वो हर जगह अपना परफॉर्मेंस जो है वो बढ़ाना चाहते हैं।
तो what is the status of tribal communities in India? Tribal communities के क्या हालात हैं रियलिटी में? ये एक सोशल टॉपिक है जो आपको पता होना चाहिए, इंडियन सोसाइटी के लिए इंपॉर्टेंट है, गवर्नेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। एसटीज के हालात बहुत ही बुरे हैं और ये चीज रिपोर्ट से या कमेटी की रिकमेंडेशंस में जो फाइंडिंग्स है उससे आती है। आइए देखें, शेड्यूल्ड कास्ट से ज्यादा गरीब है शेड्यूल्ड tribes, बैकवर्डनेस का जो लेवल है वो कहीं ज्यादा है, poorer than SCs as a community. According to Global MPI Multidimensional Poverty Index 2021, of the total Indian population living in multidimensional poverty, over 50% belong to ST category. जितने रह रहे हैं गरीबी में, गरीबी में आधे से ज्यादा जो है वो आदिवासी है, followed by SCs at over 33%. The poor socio-economic status has often been held as the principal reason for the spread of Maoism. Maoism. Maoism जो है, जहां पे हथियार उठा के मारने वाली स्थिति आ जाती है, वो इंसान मजबूरी में करता है क्योंकि वो गरीबी से मर रहा है। एक्सट्रीमिज्म, जिसे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म भी कहा जाता है, तो वो चीज यहां पे बढ़ती है। Geographies with higher tribal population despite the multitude of government programme aimed at their upliftment. तो ये चीज करी गई है जिसकी वजह से, मतलब ये स्थिति है जिसकी वजह से और प्रॉब्लम्स को हम जन्म दे रहे हैं इनको अपलिफ्ट ना करके। भाई देखिए, बेनिफिट्स बहुत हैं, लेकिन बेनिफिट्स पहुंचे कैसे, ये भी तो एक सवाल है। कुछ आपको रिपोर्ट्स दिखाते हैं जिन रिपोर्ट्स के तहत आप समझेंगे कि स्थिति जो है वो बहुत अच्छी नहीं है। ये जो ग्राफ है ये लिटरेसी रेट का ग्राफ है कि लिटरेसी रेट डेफिनेटली tribals का बढ़ा है। ये जो आप नाम देख रहे हैं, सेंसस 2011 ओवरऑल 73%, जिसमें से एससी का 66% लिटरेसी रेट है ओवर द इयर्स। 50 साल में जो आप ग्राफ देख रहे हो ये डेफिनेटली जो है इंक्रीज किया है, it has increase. ST की ये ग्रीन लाइन है 58.96%, ओवरऑल जो है वो 70% प्लस है या 73% है, यहां तक एसटी को पहुंचना है। उसके सिवा जो रिपोर्ट्स हैं, Adivasis are at the bottom rung, मतलब वो पिरामिड के सबसे नीचे आते हैं। Development pyramid finds tribal development report 2022, ये अभी की रिपोर्ट है, 29 नवंबर की, एक महीने पहले की रिपोर्ट है। क्या रिपोर्ट है ये देखिए, क्या फाइंडिंग्स हैं इनकी, देखो इसे। ये क्या बोलते हैं, Bharat, Bharat rural livelihood foundation के तहत जो report I claims to be the first of its kind since 1947, मतलब इनकी स्टडी वैसी थी। If you look at any issue, कोई भी मुद्दा है, चाहे वो सैनिटेशन का हो, एजुकेशन का हो, न्यूट्रिशन का हो, पीने का पानी हो, पढ़ाई लिखाई हो, independence Adivasis are the most deprived. आंकड़े देखिए इसके, ये देखो, ऑफ द 257 एसटी डिस्ट्रिक्ट्स, 230 यानी कि 90 फीसदी, 90% आर ईदर फॉर, फॉरेस्टेड और हिली और ड्राई। या तो वो बहुत पहाड़ी इलाका है या सूखा इलाका है या हिली इलाका है, मतलब आसान इलाका नहीं है। They account for 80% of India tribal population जो इन इलाकों में रहती है।
It further stated that during British colonial rule, bond between Adivasis and their relation of symbiosis with their immediate environment was ruptured. ये चीज टूट गई थी, रप्चर कर गई थी। After the enactment of Forest Conservation Act in 1980, ये कानून आया, the conflict came to be seen as between environmental protection, कि मुझे environment को protect करना है, and the needs of local Adivasi community, की इनकी needs को भी address करना है, driving a wedge between people and forest. लोगों के और जंगल के बीच में एक बैलेंस बिठाना बहुत जरूरी था। तो रिपोर्ट में ये चीज क्लेम करी गई कि वो बैलेंस आप बिठाइए, but not at the cost of Adivasis livelihood. It was a national forest policy जो 88 में आई that domestic requirements of local people were recognized पहली बार। तो आप कैसे करते हो, उनके राइट्स को सेफगार्ड करते हो, सैनिटेशन, खाना पीना, पढ़ाई लिखाई, उनके रिसोर्सेज, मिनरल्स आप ना छीने, उनकी जमीन ना छीन ले, in the protection of forest. So, but the movement towards people oriented perspective has not been matched by reality on the ground. कि आप जो कागज पे लिखते हो और जो एक्चुअली होता है उसमें जमीन आसमान का फर्क है। तो 75 साल में इनकी दिक्कतें बढ़ी हैं, कम नहीं हुई हैं। Over the last 75 years, struggles of India's tribal communities have multiplied. देखिए, आपको पॉजिटिव्स भी दिखाते हैं, फिर दिखाते हैं कि ग्राउंड रियलिटी जो है वो किस तरीके की है। देखिए, आप पॉजिटिव्स देखिए कि जो लैंड राइट्स हैं, फॉरेस्ट राइट्स हैं, रिसोर्सेज पे जो अधिकार है, boundary of the village such as gravel, soil, sand, shrubs, forest, land, river, springs are community property. वो विलेज की प्रॉपर्टी है जहां पे वो ट्राइबल्स रह रहे हैं, and all the villagers have community rights over the area. मतलब आप इनसे छीन नहीं सकते, उनका अधिकार है। All these community rights have got legal recognition मिली है इनको पीसा कानून में, जो कि बहुत अच्छी बात है, आपको मिलनी भी चाहिए। उसके बाद देखें, द छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट आया था इनका लैंड प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्शन ऑफ लैंड राइट्स, उनसे जमीन ना छीनी जाए। पीसा एक्ट ने बोला कि उनका ग्राम सभा अलग होगा, उनका पंचायत अलग होगा जो उन्हीं को केटर करेगा। It recognise the right of tribal communities who are residents of the scheduled areas. ये फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल थे। जो फिफ्थ और सिक्स्थ, फिफ्थ शेड्यूल जो है वो 10 स्टेट्स को देखता है, सिक्स्थ शेड्यूल 4 स्टेट्स को देखता है, स्पेशली उन एरियाज को जहां पे आदिवासी रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सेफगार्ड करने के लिए कुछ हुआ नहीं, हुआ बहुत कुछ, बहुत कुछ है, लॉज है, कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन है। So since independence, tribal communities have been continually struggling against encroachment of their land. ये एक्चुअल प्रॉब्लम है। जमीन उनसे आज भी छीनी जा रही है। वाटर, फॉरेस्ट, लैंग्वेज, कल्चर, ये सब खत्म हो जाएगा। तो more than 22 lakh acres of forest land has been taken away, have been acquired for various projects in the name of development. देखिए, डेवलपमेंट के लिए अक्वायर करना पड़ेगा, लेकिन वो करोगे आप कानून अनुसार, ट्राइबल से पूछ के करोगे। For urbanization, lakhs of acres of land is wrested from the tribal community every year.
उनसे अब जमीन छीन ली जाती है अर्बनाइज करने के लिए। Lakhs of land owners in the state are now forced work as daily wage labourers. ये डेली वेज लेबरर्स की तरह ये फोर्स करे जाते हैं कि आप ये काम करो, उनको पुश करा जाता है उस चीज में। And that is a very big problem, ये बहुत बड़ी समस्या है। तो ट्राइबल एरियाज को निग्लेक्ट किया गया है, वहां तक स्कूल्स और हॉस्पिटल्स की फैसिलिटी, डिस्पेंसरी की फैसिलिटी, दवाइयों की फैसिलिटी पूरी तरीके से नहीं पहुंची है। सड़कों से कनेक्टिविटी बहुत वीक है, वहां पे वैक्सीनेशन डोजेस जो है या ड्राइव्स बहुत कम चलाई गई हैं, तो वो एरिया कैसे डेवलप करेगा? तो आप देख सकते हैं sanction under the sub plan is being diverted to other heads. जो भी इनको पैसा सैंक्शन किया गया था, money has been used in the construction of jail, road and airport. तो ट्राइबल की कॉस्ट पे आप ये सब कर रहे हो, they are bearing the brunt of development. ये विकास हो रहा है लेकिन वो किसकी कॉस्ट पे हो रहा है? जो चीज ट्राइबल्स को मिलनी चाहिए थी वो किसी और की कॉस्ट पे हो रहा है। आप खुद सोच के देखिए आपको कैसा लगेगा कि जो चीज आपको मिलनी चाहिए थी उसकी एवज में आपके, आपका कुछ और हो गया, मतलब उसकी एवज में कोई और जो है एंजॉय कर रहा है या किसी और को चीज मिल गई है जब आप डिप्राइव्ड हो, तो इसमें आपको बुरा तो लगेगा। So global policies, global capital and global markets have now replaced traditional rights of community with corporate interest. ये बिजनेस इंटरेस्ट की वजह से ये चीजें रिप्लेस करी गई हैं, जो कि एक बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, एक बहुत बुरा प्रेसिडेंस है कि आने वाली गवर्नमेंट्स के लिए आप क्या कर रहे हो और राइट्स रिकॉग्नाइज नहीं करोगे, क्या ये सिविल वॉर कर सकती है? कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे बताइएगा। Welfare government of the country is now giving priority to corporates development, क्योंकि पैसा सबसे बड़ा रुपया। The Adivasi and indigenous communities have entered a new phase of struggle against these policy changes. कि पॉलिसी चेंजेस के खिलाफ जो है आप पहुंच गए हो, जो कि एक बहुत गलत चीज है। और पॉलिसी चेंजेस के खिलाफ आप ना पहुंचे, आप ट्राइबल्स को वही इज्जत दें जो उनको मिलनी चाहिए। डेवलपमेंट करो, विकास करो, कोई दिक्कत नहीं है, जी भर के करो, लेकिन not at the cost of a poor backward person, क्योंकि उसका, उसको सरकार सपोर्ट नहीं करेगी तो कौन करेगा? आप और हम उसे सपोर्ट नहीं करेंगे तो कौन करेगा? आप एज पॉलिसी मेकर्स नहीं करोगे तो कौन करेगा? जिस डिस्ट्रिक्ट में आप हो वहां पे अगर आदिवासी कम्युनिटी हो, आपको कैसा लगेगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट के कुछ लोग निग्लेक्टेड हैं और बाकी लोगों को बेनिफिट्स मिल रहे हैं? जरूर ध्यान रखें। इस सवाल का जवाब जो है इसको आप सोचें, बहुत ध्यान से सोचें, एक अपना ह्यूमन साइड, एम्पैथेटिक साइड जो है उसे रियलाइज करें। कमेंट सेक्शन में देकर बताएं कि आप इस तरीके से और किस कम्युनिटी पे एनालिसिस देखना चाहेंगे। मैं जरूर जानना चाहूंगा आपके थॉट्स। ये काफी लंबा वीडियो था, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे बताइएगा। और हाँ, study I Q I S जो है वो कोर्सेज जो है वो लेकर आया है। इसी तरीके से हम पूरी एनालिसिस करेंगे सिलेबस की डिटेल में, सारी टॉप फैकल्टीज, 900 घंटे से ऊपर का कोर्स हमने स्ट्रक्चर करा है।
उसमें आपको prelims के MCQ test series, answer writing practice, Gyanvani sessions और preparation के बाद मेंटरशिप सेशंस जो है आप लोगों के लिए अवेलेबल है एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में। अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे तो वो प्राइस न्यू ईयर्स के लिए और अफोर्डेबल कर दिया गया है, जो कि सिर्फ उन्नीस हजार रुपए है। तो उन्नीस हजार रुपए में आपको सारी coaching plus test series plus Gyanvani sessions plus mentorship sessions सब कुछ अवेलेबल है सिर्फ एक कोड के यूज पे, और वो है सांघी लाइफ। 2024, 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए पहला बैच है, 2 जनवरी को शुरू हो रहा है, जरूर सब्सक्राइब करें उसे। और ये पीडीएफ्स डाउनलोड करने के लिए आप मुझसे मेरे टेलीग्राम हैंडल पे जुड़े, आयुष सांघीज आईएएस अकेडमी। इसी तरीके से मेहनत से पढ़ते रहें, हमारा प्रोत्साहन बढ़ाते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।